बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम सेकेंड ईयर क्लास का चैप्टर नंबर 17 स्टार्ट कर रहे हैं, Physics of solids. Physics of solid में बेसिकली हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स पढ़ते हैं। Solid state physics is the branch of physics which deals with the properties and structure of solids. अगर हम सॉलिड्स के हवाले से बात करें तो हम उसकी शेप के बारे में, उसकी स्ट्रक्चर के बारे में और उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में, जैसे उसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं, उसकी इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं या इस तरह की और प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं, उनको स्टडी जब हम करते हैं तो उसको हम सॉलिड स्टेट फिजिक्स का नाम देते हैं। तो इस चैप्टर में हम सॉलिड्स के हवाले से बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Classification of solids की। अगर हम Classification of solids की बात करें तो क्लासिफिकेशन किसी ना किसी प्रॉपर्टी की बेस पे की जाती है। यहाँ पे सबसे पहले जो हम क्लासिफिकेशन कर रहे हैं वो हम इस बेस पर करेंगे कि किसी भी सॉलिड में एटम की अरेंजमेंट किस तरह की होगी। हमारे पास तीन तरह के solids according to the arrangement of atoms हासिल होते हैं। अब अगर इसमें पहली प्रॉपर्टी देखें तो इसमें क्रिस्टलाइन सॉलिड्स का नाम लिया जाता है और हमारे पास दूसरी तरह के अमार्फस सॉलिड्स होते हैं and the third type is polymeric solids. अब अगर देखा जाए तो इनमें बेसिक डिफरेंस होगा अरेंजमेंट ऑफ एटम्स का। अगर हम क्रिस्टलाइन सॉलिड्स की बात करें तो हम ये देखेंगे कि इसमें तमाम एटम्स रेगुलरली अरेंज्ड होते हैं। आप जितना मर्जी इसको लेंथ ले लें, विड्थ, हाइट, डेप्थ, यानी आप किसी भी डायरेक्शन में जाएं आपको एक जैसी तरतीब नज़र आएगी एटम्स की, तो उस सूरत में हम इसको क्रिस्टलाइन सॉलिड्स का नाम देते हैं। और अगर एटम्स की बिल्कुल तरतीब नहीं है या मॉलिक्यूल्स की बिल्कुल भी तरतीब नहीं है, यानी बिल्कुल बेतरतीबी जहाँ पे होगी, वो हमारे पास अमॉर्फस सॉलिड कहलाएंगे। हम ये कह सकते हैं कि कंप्लीटली ऑर्डर्ड फॉर्म जो होगी एटम्स की सॉलिड्स के अंदर, तो हम उस सूरत में उसको क्रिस्टलाइन सॉलिड्स का नाम देते हैं, जबकि कंप्लीटली डिसऑर्डर्ड फॉर्म हमारे पास अमॉर्फस सॉलिड कहलाती है। अब इन बिटवीन हमारे पास पॉलीमेरिक सॉलिड्स होते हैं जिसमें एक रेगुलर अरेंजमेंट तो नज़र आती है, लेकिन कुछ फासले पर वो रेगुलर अरेंजमेंट किसी नई तरह की अरेंजमेंट की सूरत में सामने आती है। दूसरे लफ्ज़ों में यहाँ पे अरेंजमेंट्स होती है लेकिन बहुत दूर तक नहीं होती, लॉन्ग रेंज नहीं होती, लेकिन यहाँ पे बहुत लॉन्ग रेंज तक एक तरह की ही अरेंजमेंट नज़र आती है।
जबकि अमॉर्फस सॉलिड्स के अंदर ये अरेंजमेंट बिल्कुल भी नज़र नहीं आती। अब इसकी मुख्तलिफ अगर हम टाइप्स के हवाले से बात करें कि जो हमारे पास क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं, इनको आम तौर पे एक्सरे डाइफ्रैक्शन की मदद से स्टडी किया जाता है और इसको हम एफ एक्सरे डाइफ्रैक्शन टेक्निक को आमतौर पे एक्स आर डी का नाम भी दे, दे देते हैं। एक्स आर डी यानी एक्सरे डाइफ्रैक्शन की मदद से हम दो एटम्स के दरमियान फासला भी मालूम करते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के क्रिस्टल्स के जो एंगल्स बनते हैं उनकी बात भी हम करते हैं। क्रिस्टल्स आमतौर पे हम तफसील में केमिस्ट्री में पढ़ चुके होते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास मुख्तलिफ़ तरह के जो सॉलिड्स मेटल्स के अंदर हैं, जैसे कॉपर हो गया, आयरन हो गया, जिंक वगैरह, ये क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं। इसमें एटम्स रेगुलरली अरेंज्ड होते हैं throughout the crystal और थ्रू आउट the solid. इसी तरह आयनिक कंपाउंड जैसे सोडियम क्लोराइड है, इसमें सोडियम और क्लोरीन के एटम मिलकर जब सोडियम क्लोराइड बनाते हैं तो उस सूरत में वो क्यूबिकल स्ट्रक्चर बनते हैं और हर एटम के जो नेबरिंग एटम होते हैं वो बिल्कुल एक जैसे नज़र आ रहे होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे सोडियम क्लोराइड भी एक क्रिस्टल की फॉर्म में एक सॉलिड हो सकता है। इसी तरह सिरामिक्स के अंदर बाज़ जिरकोनिया, जिरकोनियम ऑक्साइड वगैरह मौजूद होते हैं जो कि क्रिस्टलाइन सॉलिड्स हैं। इसी तरीके से सेमीकंडक्टर्स के अंदर अगर देखें, जर्मेनियम और सिलिकॉन ऐसे सॉलिड्स हैं जो कंप्लीटली ऑर्डर्ड फॉर्म में यानी क्रिस्टलाइन फॉर्म में मौजूद होते हैं। अब इनमें जो एटम के एटम जिन पॉइंट्स पर फिक्स होते हैं उनको हम आम तौर पे लैटिस पॉइंट्स का नाम देते हैं। क्रिस्टल लैटिस में जिस जगह पे एटम मौजूद होते हैं उनको हम लैटिस पॉइंट्स का नाम देते हैं और वो जो स्ट्रक्चर बनता है that is the lattice, जो खाका बनता है जहाँ जहाँ एटम को फिक्स कर दिया जाए तो वो क्रिस्टल बन जाता है। यानी लैटिस पॉइंट्स पर जब एटम एसोसिएट कर दिए जाते हैं या हो जाते हैं तो वो हमारे पास एक क्रिस्टल बन जाता है। जैसे अगर हम बात करें सोडियम क्लोराइड की तो उस सूरत में ये क्यूबिकल क्रिस्टल शेप में होते हैं जिसमें हर एज सोडियम क्लोराइड के एटम मिल रहे होते हैं। ये हमारे पास एक क्रिस्टल की एक शेप हो सकती है जिसको हम क्यूबिकल क्रिस्टल का नाम दे देते हैं। अब अगर हम बात करें एटम जब अपने लैटिस पॉइंट के ऊपर एसोसिएट होता है तो वो साकत नहीं होता, वो स्टेशनरी नहीं होता, बल्कि क्या होता है कि वो अपनी जगह पर टू एंड फ्रो वाइब्रेट कर रहा होता है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है तो उस सूरत में टेम्परेचर के बढ़ने से उनकी वाइब्रेशन वायलेंट होती जाती है, वो उनकी स्पीड बढ़ जाती है और इस तरीके से जब वो स्पीड बढ़ रही होती है लेकिन उसका average distance from the centre दोनों तरफ एक जैसा होता है।
इनके एटम्स के दरमियान और मॉलिक्यूल्स के दरमियान जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती हैं, those are cohesive forces, वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है, बाइंडिंग फोर्सेस उनकी बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं। अब जब हम उसका टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो एक सर्टन टेम्परेचर के ऊपर यकदम वो तमाम बॉन्डिंग ब्रेक हो जाती है, यानी तमाम जो हमारे पास स्ट्रक्चर है यकदम ख़त्म हो जाता है और वो सॉलिड मेल्ट कर जाता है। इस वजह से जो क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं उनका एक डेफिनेट मेल्टिंग पॉइंट होता है। जबकि अगर हम बात करें अमॉर्फस सॉलिड की, तो अमॉर्फस सॉलिड में चूँकि कोई भी रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ एटम नहीं होता, तो इस वजह से हम उसको एक्स आर डी की मदद से स्टडी नहीं करते, क्योंकि जहाँ पे हम स्टडी करेंगे वहाँ पे स्ट्रक्चर और तरह का होगा, वेरी नेक्स्ट पॉइंट पर स्ट्रक्चर और तरह का होगा। और इसकी हमारे पास आम एग्जाम्पल जैसे हम, आ, ग्लास, आ, ले लेते हैं, जो कि आम तौर पे, आ, आ, एक अमॉर्फस सॉलिड है। अब इसमें क्या होता है कि एटम्स रैंडमली ओरिएंटेड होते हैं, रैंडमली अरेंज्ड होते हैं। आप इसको इस तरह कह सकते हैं कि जस्ट लाइक एक लिक्विड को यकदम फ्रीज कर दिया जाए, जो एटम जहाँ पर है वहीं पे अपनी अपनी जगहों पे रुक जाएं या अपनी अपनी जगहों पे वो वाइब्रेट करना शुरू कर दें, अपनी मीन पोजीशन उनकी बन जाए, तो वो हमारे पास अमॉर्फस सॉलिड होगा। इसी वजह से बाज़ औक़ात हम इसको सॉलिड लिक्विड्स यानी लिक्विड्स इन फ्रोजन स्टेट भी कह देते हैं। अब अमॉर्फस के अंदर चूँकि कोई भी डेफिनेट शेप नहीं होती उनके, अ, स्ट्रक्चर की, और जब हम इसको हीट अप करते हैं तो ये फौरी तौर पे किसी एक पॉइंट पर जाके यानी किसी एक ख़ास टेम्परेचर पर जाके ये मेल्ट नहीं होता, बल्कि क्या होता है कि पहले ये थिक पेस्ट लाइक मटेरियल में कन्वर्ट होता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये काफ़ी डेंस किस्म के लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसका मतलब ये होगा कि ये हमारे पास किसी एक सर्टन टेम्परेचर पॉइंट पर हम इसको सॉलिड टू लिक्विड फॉर्म में नहीं देख सकते, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि it has not definite melting point. इसी तरीके से अगर हम, आ, पॉलीमेरिक सॉलिड्स की बात करें तो पॉलीमेरिक सॉलिड जैसे मैंने पहले कहा कि ये ऑर्डर्ड और डिसऑर्डर की दरमियानी स्टेट है, तो हम ये कह सकते हैं कि एक ख़ास लेवल, आ, ख़ास रेंज तक उसका एक ऑर्डर है प्रिवेल करता है और उसके बाद उसका दूसरी तरह का ऑर्डर प्रिवेल करना शुरू कर देता है। पॉलीमेरिक सॉलिड आमतौर पे, अ, आर्टिफिशियली बनाए जाते हैं। अब इनको बनाने का जो अमल होता है उसको हम आमतौर पे पॉलीमराइजेशन का नाम देते हैं। पॉलीमराइजेशन क्या है? पॉलीमराइजेशन बेसिकली जो सिंपल स्ट्रक्चर या सिंपल, आ, मॉलिक्यूल्स को कंबाइन करके एक लॉन्ग चेन ऑफ मॉलिक्यूल और स्ट्रक्चर बनाने के अमल को पॉलीमराइजेशन का नाम दे सकते हैं। अब इस पॉलीमेरिक मेथड, आ, के साथ हमारे पास जो लॉन्ग चेन बनती हैं वो एक तरतीब से होती हैं, लेकिन दरमियान में जैसे ही, अ, कोई वेरिएशन आती है तो वो तरतीब बदल जाती है।
अब इसमें जो हमारे पास मुख्तलिफ़ किस्म के रबर्स और प्लास्टिक्स वगैरह हैं, ये सारे के सारे पॉलीमेरिक सॉलिड्स कहलाते हैं। अब पॉलीमेरिक सॉलिड्स का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो है इनकी strength to weight ratio. Weight ratio मतलब अगर आप इसको बहुत अच्छे किस्म के जो पॉलीमर्स होते हैं उनका कोई भी स्ट्रक्चर बनाते हैं, फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा मोल्डेड फर्नीचर है हमारे पास, वो उनकी जो स्ट्रेंथ होती है उनके वेट के मुकाबले में बहुत अच्छी होती है। यानी आप बहुत अच्छा स्ट्रक्चर या बहुत पायदार किस्म का स्ट्रक्चर बना सकते हैं, लेकिन अगर उस स्ट्रक्चर का ओवरऑल वेट देखेंगे तो वो मेटल्स वगैरह की निस्बत बहुत थोड़ा होता है। इसलिए हम कहते हैं स्ट्रेंथ टू वेट रेशो इसकी बहुत अच्छी होती है। तो ये हम आमतौर पे आ, इसी वजह से इसको बहुत सारी जगहों पे अब इस्तेमाल होता है। हमारे पास प्लास्टिक का फर्नीचर और दूसरे इस तरह की बहुत सारे स्ट्रक्चर बड़ी आसानी से बन जाते हैं। और लाजमी तौर पे इसके अंदर ये आमतौर पे हाइड्रोकार्बन वगैरह इसके अंदर शामिल होते हैं, कार्बन हाइड्रोजन वगैरह के मॉलिक्यूल्स होते हैं और उनकी लॉन्ग चेन्स होती हैं, तो ये पॉलीमर्स कहलाते हैं। अब इसमें ये था हमारे पास इसको on the basis of atomic arrangement classification of solids. अब इसमें जो क्रिस्टल सॉलिड्स में हमने लैटिस की बात की, लैटिस असल में वो स्ट्रक्चर है जिस पर जब एटम एसोसिएट हो जाते हैं तो वो क्रिस्टल बन जाता है। मतलब ये कि ये अगर हम एक क्यूब ले लें, इस पर कोई भी एटम अगर भी एसोसिएट नहीं किया हुआ तो उस सूरत में ये लैटिस कहलाएगा। अब लाजमी तौर पर ये रेगुलर अरेंजमेंट है तो उस सूरत में बहुत सारे क्यूब मिलकर ये स्ट्रक्चर बना रहे होंगे। इसी तरीके से हम ऊपर नीचे ये हमारे पास क्यूब इस तरीके से बन रहे हैं। हर जो मैश बन रहा है, जो जाल बन रहा है इस तरह, ये हमारे पास लैटिस कहलाता है। और जब हम इसके साथ लैटिस पॉइंट्स के ऊपर एटम्स को एसोसिएट कर देते हैं तो then it will become crystal. तो ये हमारे पास क्रिस्टल लैटिस या आ, उसका स्ट्रक्चर कहलाता है। तो इस टॉपिक में हमने सॉलिड्स की क्लासिफिकेशन की on the basis of arrangement of atoms. Hope आप लोगों को ये बातें समझ आ गई होंगी। आप इसकी बुक से रीडिंग कीजिएगा, अगर इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं, मैं इसको इंशाल्लाह एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।